हेलो दोस्तों, welcome to Rupi's Kitchen. आज Rupi's Kitchen में हम बना रहे हैं handi chicken. इस वीडियो को देखने से पहले दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। handi chicken बनाने के लिए हम सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो चिकन मैंने यहाँ पे को आधा के जी से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, कह सकते हैं कि सात सौ ग्राम करीब। तो अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसमें डलेगा डेढ़ चम्मच करीब नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और हल्का सा हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर। और ये डलेगा दो सौ ग्राम करीब कर्ड, अच्छे से फेंट लिया मैंने इसे, और हल्का सा ऑयल। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक घंटे के लिए हम चिकन को मैरिनेशन के लिए रखेंगे। बस ये मिक्स हो गया है और इसे रख देते हैं मैरिनेशन के लिए। जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। तो यहाँ पे मैंने साबुत धनिया लिया है, साबुत जीरा और चार लाल मिर्च। इसको थोड़ा सा रोस्ट करूंगी और इसके बाद हमें इसका फाइन पाउडर बनाना है। बस इसे इतना ही भूनना है और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे और उसके बाद ही हम इसको ग्राइंड करेंगे। मसाले ठंडे हो गए हैं, अब इसे हमें ग्राइंड करना है। ये देखिए, हमें इस तरीके का फाइन पाउडर बनाना है इसका। मसालों के बाद हम ग्राइंड करेंगे प्याज को। टमाटर हम ऐसे ही डालेंगे, दही हमने डाल रखी है तो इसलिए टमाटर सिर्फ मीडियम साइज के दो डालूंगी बस। जैसा कि हम handi chicken बना रहे हैं तो हांडी के बारे में मैं कुछ बातें आपको बता देती हूँ। ये है हांडी। अब हांडी दो टाइप की ले सकते हैं, एक कवर वाली और एक ओपन वाली। जब भी आप हांडी खरीदे, नई हांडी में तुरंत खाना नहीं बनता है तो उसको दो घंटे करीब आप पानी में भिगो के रखें और भिगाने के बाद इसमें इस तरीके से मिट्टी का लेयर लगा लें और फिर इसमें अच्छे से पानी उबालें। पानी उबलना चाहिए और उसके बाद उबालने के बाद इसको सुखा दें। उसके बाद ही आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं। तो मिट्टी के बर्तन में जब भी खाना बनाते हैं तो ये प्रोसेस करना ना भूलें, नहीं तो आपके खाने में मिट्टी का थोड़ा सा स्मेल आएगा। तो अब handi chicken बनाते हैं। हांडी को हल्का सा गर्म होने के बाद अब इसमें डालेंगे हम तेल। तेल को गर्म होने के बाद अब इसमें डालेंगे गरम मसाले। ये है दो से तीन तेज पत्ता, दो इलायची, जावित्री, थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा लौंग, दो से चार हरी इलायची और एक चम्मच डालेंगे इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट।
और जिंजर गार्लिक के साथ ही हम डाल देंगे इसमें प्याज का पेस्ट। प्याज जिंजर गार्लिक को अच्छे से भूनेंगे। बस हो गया, हमें प्याज और जिंजर गार्लिक को इतना ही फ्राई करना है। अब इसमें डाल देंगे हम मैरिनेटेड चिकन को। सारा मैरिनेटेड चिकन इसमें डाल दिया, जो भी ग्रेवी थी वो भी इसमें डाल दी है मैंने। अब इसको धीरे धीरे करके मिक्स करना है और थोड़ी देर के लिए हम चिकन को पकने देंगे। उसके बाद ही हमने जो रोस्टेड मसाला बनाया है उसको डालेंगे। बाकी जो मसाले थे मैंने मैरिनेशन में ऑलरेडी डाले हुए हैं, तो इसमें ज़्यादा मसाले कुछ ऐड नहीं करेंगे। और इसे कवर कर देते हैं। कवर करके इसको धीमी आंच में पकने देते हैं। चिकन ऑलमोस्ट आधा पक चुका है, तो अब इसमें हम डालेंगे लास्ट जो टचअप है हमारा, ये है रोस्टेड मसाला। तो सबसे पहले हम इसको डालेंगे ऊपर से, और ये रहे टमाटर और थोड़ा सा हरी मिर्च। अब इसे धीरे धीरे करके मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए और चिकन को पकाएंगे। ऑलमोस्ट चिकन को पकते हुए बीस मिनट हो चुके हैं। अब ढक्कन को निकाल लेते हैं। वाह, देखिए चिकन अच्छे से पक गया है, हड्डी से मांस अलग हो गया, इसका मतलब हमारा चिकन रेडी है। अब इस पर डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है, फिर भी यहाँ पे चिकन पक रहा है। तो हम इसको थोड़ी देर के लिए दस मिनट तक, जब तक ये पक रहा है, ऐसे छोड़ देंगे और हमारा handi chicken रेडी है। आप देख सकते हैं कि कितना लाजवाब और टेस्टी लग रहा है। आप भी इस तरीके से handi chicken जरूर बनाएं और मुझे कमेंट में बताना ना भूलें कि आपका handi chicken कैसा बना। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इसी बात में मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर से मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।